सब्सक्राइब क्या चल रहा है होफुली सबकों चाचा चल रहा है मज़े में चल रहा है और मज़े में होने बाद है आपको क्योंकि खांसर की वीडियो ने करा चुकि बहुत लंबा आप लोग को वेट करवाए न उसके लिए सौरी बट दूसरों की भी रिक्वेस्टी तो यह वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी मुझे फर्स ताइम देख रहे हैं आप लोग भी अपनी रिक्वेस्ट मुझे बेच सकते हो करना क्या होता है चोटा सा चानल को सब्सक्राइब करना है और मुझे कॉमेंट करके बताने कि और किसके वीडियो पर रियाक आप लोग मुझे इंस्ट्राइम पर फॉलो करके वहां पर डियम भी कर सकते हो लिंक भी शेयर कर सकते हो जैसे आप लोगो ठीक लगे और मुझे बदा सकते हो कहां सब्सक्राइब कर रियाक्शन चाहिए आजकर आपको कमेंट्स बहुत कमारें ऐसा ना करें और आप लोग चलिए स्राइट करते हैं इसका नाम तपस है तपस का फुल पर होता है टेक्टिकल एरबॉर्ण प्लेटफॉर्म पर एरियल सर्वलांस बहुत जाते दूरी नहीं कम दूरी तके लिए यह होता है छोटे हमले को आक्टिकल के नम से इसकी विसेस्ताओं के बारे में समझते ह लेकिन अब इसे आर्मर ड्रोन के तोर पर तबद्ल कर दिया गया अमेरिका भी प्रेडिटर जो ड्रोन बनाया था वो पहले सर्वलांस के लिए बनाया था निगरानी के लिए अब उसको क्या करने के लिए भी तयार रहेगा इसे DRDO ने विक्सित किया और बनानी की जिमेदारी हेल हिंदुस्तान एरोनेटिक्स लिमिटेट को दे दिया वह अपनी प्रोडक्शन फेसिलिटी में इसका विकास करेगी और तेजी से इसे आगे बढ़ाएगी इसके नमबर आर्मी एयर पोर्स नेवी सब के लिए इसका प्रोडक्शन को आगे बढ़ाए गया लगब 76 74 के आस प्रोडक्शन के लिए हमारे पास उरिशा का वीलर दूइब जिसका नाम चांदी ये कलाम दूइब को गया उसके उपर है चांदी चांदीपूर और यहां पोखर यह चार जगह याद रखेगा मिसाईलों के परिशन के लिए यह जगह है इसके बारे में आप समझते हैं द सब्सक्राइब कोई बीची स्टेबल इसकी बढ़ जाती है इसमें टर्बो प्रॉप टाइप के इंगन लगे रहें जिसके फैन बाहर होते हैं तर्बो प्रॉप इंगन के फैन क्या हो यह बाहर रहें इसमें तीन ब्लेड दिये गा है घुमने के लिए जबकि तुर्की का जो तीबी टू ड्रोन था उसमें दो ही विंस थे तो ही फैन है घुमने के लिए इसमें तीन प्रॉप टुर्की ने पूरी दुनिया में वहला कर दिया कि उसी का डिर्ण सबसे बढ़े है उसका जो ड्रोन है उसका जो इंगन है वह जादे पावर पूल है वह तेन टर्बो जो अजर्वाजान की लड़ाई में पूरी तरह से पक्ता प्लट कर दिया था या यह युक्रेन की सेना का पूरा मदद किया था यही टीवी ट्रोन इस ड्रोन की जो सर्वी स्टीनिंग है जब चाही होती है उसे सर्वी सिलिंग टेकनिकल भासां बोलाइता है 35,000 फीट है 35,000 पीट पर कॉमर्सियल जहाज उड़ते है इसका अब यह जहाज की हाइक पर उड़ेगा छोटे मोटे चीज़ नीचे ते पकड़ भी नहीं पाएंगे आपर इंडोरेंस जो है इसमें कितने देर तक उड़ सकता है यह तो 18 घंटे की इसकी इंडोरेंस चमता है रेंज जो है यह एक हजार किलो मीटर तक जाकर हमला कर सकता है आपर इसकी रफ़तार साड़े 300 किलो मीटर पाती घंटा बताएंगे आपर अभी इसके रफ़तार इंगन और इसमूथ हों में इसके खाली वजन केवल मतलब जहाज का वजन है इस ड्रोन जो है इस ड्रोन का अकेले वजन 1800 यही से इसकी चालू होती है कि सारे 300 ले जा सकता है कि तुर्की का 2b2 देर 100 KG की वजन को ले जा सकता था वी तेर से 3 मिसाइल ही ले जा सकता नहीं होता है यह defense के चीजों की इसलिए हम लोग इसका अंदाजा लगा सकते हैं लेकिन यह बहुत सस्ता होता है इसका rate अभी कुछी को actual नहीं पता होता है तो सारे 300 kg का यह हतियार ले जा सकता है TV2 drone से जादे ले जा सकता है हला कि तुर्की भी अपने drones को advance कर रहा है इन droneों में hard point लगाए जाएंगे चार hard points लगाए जाएंगे दो 20 spins पर 20 spins पर hard point उसे कहते हैं जहां पर हम हतियारों को attach कर सकते हैं तो इसमें चार hard point लगा दिये जाएंगे जहां से हम हतियारों को attach कर सकते हैं और फिर उससे हम लोग fire कर सकते हैं यह drone जादे तर काम आते हैं टैंक्स वगरा को उड़ाने के लिए आते हैं और हम लोगों ने टैंक कूराने के लिए पहले से ही अल्रेडी मिसाइल डेवलप कर लिया हेलीना मिसाइल हेलीना मिसाइल टैंक्स के लिए एकदम घातक साबित होती है अब हेलीना मिसाइल अकेले का वजन 50 केजी है एक हेलीना मिसाइल का वजन 50 केजी है तो अगर हम 7 ठो हेलीना मिसाईल लाग देते हैं तो सारे 300 केजी टोटल वेट हो जाता है और आपको पता है कि इसकी छमता ही जो है वो सारे 300 केजी उठाने की है यानि हम लोग एक साथ 7 हेलीना मिसाईल छोड़ सकते हैं यानि को करोड़ों का टैंक भेजो हम यहां से ड्रोन यूत नीतियां बदल चुकी है यूकरेन की लड़ाई और अर्मेनिया और अरजरवैजान की लड़ाई ने यह साबित कर दिया कि अब जिनके पास ड्रोन टेक्नोलोजी बहतरीन है वही आगे निकलेगा आप देखे इरान जैसा चोटा देश जो डिफेंस के मामले में आत् प्लट कर दिये पूरी तरह से माहौल बदल दिये यह डोन बहुत सस्ते होते में अपर रून में कोई इसली आप नहीं होता है यह तो यह और दो जाएगा यहरों और साथ मिसाइलों को लिए जा सकता और टैंक का हाल यह हो जाता है देख सकते हैं इसमें अल्द पादा का न तो हम अपना आख अमेरिका को नहीं नहीं दे सकते हैं, तो भारत ऐसा है कि हमारे पास इसरों ने गगन स्ट्लाइट सिस्टम छोड़ दिया, तो ये उद ड्रोन को रास्ता दिखाने का काम गगन करेगा, और गगन और डेडी ट्रॉस्टेड है, हमारी नेवी यूज करती है, एरपोरस पहले से यूज कर रही है, जहाज हमारे इंडिया में जितने उर्थे वो गगन को यूज करते हैं, जितने भी ट्रेंज वगरा का एगजेक्ट लोकेशन के लिए भी हम लोग गगन का ही परियोग करते हैं, तो ये गगन सैटलाइट हमलोग का है, तो हमारे इसके पर कंट्रोल है इसका परियोग करना जादे सहीं और यह पूरी तरह से भारत की निगरानी देता है तो अब हम लोग कहीं पर भी हमला करने के लिए GPS पर डिपेंडेंट नहीं यह पूरी तरह से गगन ड्रोन सिस्टम से उपर का इसका इंटीना सिगनल ले लेगा और कहां क्या जाची हो रहा है सब कुछ बता कर लेगा इवन कि यह आपस में लिंक भी होते हैं अगर कोई कॉमर्सियल जहाद जा रहा है इसको कुछ दिखाई दिया तो यह गवर्ण को बता देगा वह बता देगा ड्रोन को यहां पर तो इन आपस में इंटर्चेंज होने से रियल जा चुगा रहेगा आदा गंटा में तो हमें जो भी जानकारी चाहिए रियल टाइम पर अभी वो जहाद तीन पॉइंट कहा है तो रियल टाइम डेटा के लिए हमारा गवर्ण सिस्टम बहुत जरूरी है और यह आपस में इंटिगेटर है सारी सिस्टम आपस में एक दू देखने के काम में आता है यूद में कितना अच्छा देखते हैं यह मतलब नहीं जब दूस्मन को देख लेंगे तो आप भी दूस्मन को मार देंगे अब दूस्मन भी आपको मार देगा या सारी लड़ाई आज ब्योंड विज्वल रेंड है हमारे नजरों से दूर की लड़ाई हो गई यह अंधेरे में हो गई है तो अब वह एच्टी उच्टी काम नहीं आने वालाई में अब टेक्नोलोजी काम आईगी तो उसमें क्या काम आएगा देखिए नाइट वीजन यहां नीचे सर्वलांस के लिए लिए इसमें नाइट वीजन भी दिये गया है और साथ में इसमें थर्मल कैमरा भी दिये गया है देखिए नाइट वीजन होता है कि हमें अंधेरे में देखने की सहूलियत दे देता है नाइट वीजन जबकि थर्मल कैमरा ऐसा नहीं होता है थर्मल कैमरा हमां गर्मी को भावता है कहां का टेंपरेचर जादे है उसको ग और ऐसा लगता है कि जब नाइट वीजन कैमरा हई है तो थर्मल की जरूवत क्या है देखे नाइट वीजन से अच्छा था था आज मुझे पता चला है मतलब मैं जब भी कुछ देखूं खांग सर की वीडियो कुछ ना कुछ मुझे जरूर मिलती है थर्मल होता है अगर इन ह तो नाइट वीजन उसे नहीं देख पाएगा कि इसके अंदर आदमी है और यहीं काम आजाता है थर्मल कैमरा अगर आप इनके उपर चादर से धक भी देते हैं तो इनके बदन की गर्मी थोड़ी ने खतम हो जाएगी तो यह गर्मी को पहचानता है इसलिए थर्मल कैमरा ज्यादे अच्छा होता है यह क्या नहीं डिफेंस के मामले में नाइट वीजन से लेकिन कव किसकी जरूवत पड़ रही है तो नाइट वीजन में भी देख लेगा दिख रहा है थर्मल में भी देख रहा है एकदम एकुरेट पता चलिए तो यह दोनों सिस्टम इसमें ख़ा लाइट को देना है अगर इसमें चार सों डिकरी उसको दिखाना है तो दीखा आज चलेगा तो उसका इंजन 400 इस नहीं हिसाब से बना देगा तो इसका इसक्रीन है पुरा ब्लैक रहता है इन्फरारेट वाले में यह इसक्रीन फिर्प पूरा इसक्रीन ब्लैक लेक्षा जो आगिया सीदर मारओ तो इस से भी आटैक करने में इजी हो जाए गया यहां पर नेविगेशन की कितनी बेहतरी बेवस्था रखी गई लेकिन यह सारा नेजी केसं फेल हो जाता है जानते हैं कियों जब कोई जहाज ग्राउंड पर हो और उस ग्राउंड के जहाज का इंजन आफ हो तो पकड़ना काफी मुस्किल होता है तो अभी के समय में सबसे एडवांस टेकनोलोजी है वह सेंथेटिक अब समझ में आता है यहां यह देखता ही नहीं अब पर दोगा होता है जर्थ है तरणों को छोड़ता है अब जैसे हमारे ऊपर को टरंग छोड़ेगा तो नाक से तरंग तक्राईगी तो पहलेज़ेकी जो गाल से तक्राईगी थोड़ा बाद में जाईगे कुई नाग उफर है गाल नीचे है उसी तरह से अलग-अलग जगह से टकराईगी तो अलग-अलग तरंगे उठेंगी जैसे सिंपल सी बाग बताते हैं हम आटा सान लेते हैं ठीक है आटा सान के अपने मुझ पर से चिपका लेते हैं जब इसको नोचे गे तो मेरा थूथूर से गुज्रेगा तो उसके उपर से पूरी तरह से वेब छोड़ देगा आइसे पूरा वेब छोड़ देगा और देखेगा कौन वेब कितनी उचाई से टकराकी आ रहा है जैसे इधर साइड-साइड में घास था बीच में यहां रनए में था तो रनए वाला अलग आग तो पूरा इसकेन कर लेता अब इसमें कोई छुपा रहे है या नहीं अब कोई छुपा भी रहेगा तो उसके जब गोल बना देगा कि यह तरह यहां पहले ही आ गई है जमीन तक नहीं गई है तो यह सेंथेटिक अपर्चर रडार से भी सेलाइस किया गया है यानि इसमें और फौज को नकाब नहीं सकते हैं जितना भी टेकनोलिजियाँ आए वहाँ खड़ी रहते हैं कर फाज को दिख जाता है दूसमन का बस जान्य रहा है ट्रॉक जानगभ तो फोन करेंगे निदूसमं का ट्रॉक उदर गया है जहाज आएगी पिर खोजे घिर घिटर गयाँ आँपाई मत чист यहां एक आदमी लेजर मशीन लेकर खड़ा रहेगा इस साइट में लेजर मसीन लेकर खड़ा हो जरीक यह अब लेजर नाइग.. किसी को चला दिखा दिजेगा तो उसको क्या समझ में आएगा इस बेचारे टैंक को कुछ पता ही नहीं है इसको कुछ पता ही नहीं है कि इसके ऊपर किसी ने निसाना भी लगाया है एक्चुल में इस पर तो निसाना ही नहीं लगाया है उसने तो इस टैंक के ऊपर केवल एक जैसे यह विखые तरंग बनेदा और इसे रड़ा पर कोई나 कोई हल चल कहां हो रही है तो इसी इस ने महीं इसने महारा नहीं इसने केवल निसाना लगा दिया इस पर यह कैसे काम किया समझे द्यान सा देखिए यहां दुस्मन का एक टैंक दो टैंक यह तीसरा टैंक यह आदमी तिरपाल ओर के छुपा हुआ है गास उस लगा के छुप जाते हैं और यहां से लेजर बीम छोड़ रहा रदार जैसे इस बिखरे हुए तरंगों को पकड़ेगा तो हमारा ड्रोन या हेलिकॉप्टर या फिर फाइटर जहाद इस डारेक्शन में चल देंगे कि ओ सब्सक्रा यही मारे बम धराम से अब यह ड्रोन लेके पहुँच गया और नीचे से माद दिया मिसाईल और मिसाईल जाके सीधे हिट कर दें इसमें एक भी गोली नहीं चलाए लेकिन इसने सारा कांड करके रख दिया इसे कहते हैं लेजर डेजिकनेटर यही डिसाइड करता है कि लेजर कहां जाएगा इसको क्या पता चलेगा लेकिन वह बिखरेगा तो रणार चोटे से चोटे चीजों को पकड़ लेता है जिस वज़े से वहां पर आके हमला किया रहा सकता है तो यह अभी की सबसे खतरनाक टेक्नोलजी है देखिए यहां पर इसने यहां से लेजर लाइट इसको दिखाया इवचरा चुप चाप जा चलो जी हुजाइए हम भी चलते हैं तुम भी चलो सफरत में आगया उपरा से आगया रही होती है यह तुरभ जानकारी सेटलाइट को दे देती है जहां जहां जाके इसको मार देता है तो आज का जो सेनेर्यू है लड़ाई का वो कम्प्लीटली चेंज हो चुका है तो तपस ड्रोन अब सरवलांस नहीं रहा गया बलकि अब यह हमला करने के लिए तयार हो गया है डिपेंस के सेक्टर में जो भी चीजे नहीं होती है उसको याद भखते रहिएगा क्योंकि आप साइंस एंट टेक्न लॉजी के सेक्टर में पुष्चन का दारा दारा बढ़ते गया है ओके हृत मतलब हमेशा वहीं बहुत इंफोर्मेटिव्टा बॉट इंफोर्मेटिव था ता था और्भाई था क्या करें और सब्सक्राइब ऑनाए इ पता नहीं एक प्रत्व को अपनी तयारी रखनी चाहिए है एक भी कमी छोड़ी नहीं एड्रोन में सारी चीजें इन लोगा आड की है क्या बात है seriously ठीक है and yes काफी टाइम बाद आई हूं लेकर खांसर की वीडियो तो आप लोग जाहिए अभी अपनी रिक्वेस्ट भीना शुरू कीजिए और कौन से वीडियो चाहिए खांसर की या और किसी के ठीक है यह वीडियो पसंद आया ता प्लीज इसे लाइक जरू कर देना शेयर कर दन अपने पैंसर के फांसर के शाथ में यां तक देख लेए तो चानल को जरू सब्स्क्राइब कर लेना और मेरे सेकेंड चानल का लिंक नीचे दिस्क्रिशिन बॉक्स में बापस याद दिलारी तो फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक लिप वीडियो में सब तक खुद कर ख्याल रखें खुश रहें और थाइंक यू टाटा बबाई टाटा बबाई